आग्रा के बीजेपी सांसद में उठाई जिम्मेदारी खुद ही पूरे शहर को करने लगे सानिटाइज ट्रेक्टर में टंकी बांध कर निकले सांसद सरकार से मदद लिये बिना ही कर दिया कमाल इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वाइरस का संक्रमन जेल रही है दुनिया के सूपर पावर देशों ने घुटने टेक दिये हैं और अब इस कोरोना ने हिंदुस्तान में भी अपना कहर बरपाना शुरू कर दिया लेकिन इस कोरोना से लड़ने के लिए बीजेपी सांसद ने खुद ही मोच्चा सम्हाल लिया है ये हैं आगरा से बीजेपी सांसद प्रोफेसर एस्पे सिंग बगेल जिन्होंने अपने हाथों से ही पूरे जिले को सानिटाइज करना शुरू कर दिया है दरसल आगरा में अब तक 104 केस कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं जिसके बाद से नगर निगम और जिला प्रसाशन के माथे पर चंता की लकीरे खिच गई हैं लेकिन बीजेबी सांसुद एस्पे सिंग बगेल ट्रेक्टर में पानी की टंकी और उसमें हाईपोख्लोराइट केमिकल डाल कर खुदी आगरा की सड़कों पर निकल पड़े हैं और अपने हाथों से पूरे जिले को सानिटाइज कर रहे हैं बीजीपी सांसद एस्पे सिंग बगेल के साथ इस काम में सैक्डों किसान भी जुड़े हैं दरसल सांसद में आगरा के आसपास जिलों में करीब पचास किसानों से ट्रेक्टर मांगे थे लेकिन अगली ही दिन उनके घर के बाहर 64 ट्रेक्टर पहुँच के सांसद ने सभी ट्रेक्टर के पीछे 500 से 1000 लेटर पानी की टंकी बांधी और उसमें हाईपोक्लोराइड केमिकल घोल कर निकल पड़े आगरा की गलियों में वही सांसद प्रोफेसर एस्पे सिंग बगेल का दावा है कि इस काम के लिए उन्होंने केंद्र या प्रदेश सरकार से एक रुपया भी नहीं लिया इस काम में उनकी पूरी मदद ग्रामीर और किसान कर रहे हैं यह किसान अपना ट्रैक्टर, अपना डीजल, अपना पानी और अपना खाना लेकर लोगों की मदद के लिए सड़कों पर उतरे हैं इस लिए मेरे दिमाग में बात आई कि सोचल मॉडल सोचल डिस्टेंसिंग के लिए बहुत निविजन कर लिया है सोचल डिस्टेंसिंग खुद को रखना सेंट्रेंजिंग आद्वी खुद नहीं कर सकता है सब्सक्राइब कर रहे हैं लेकिन मुझे ऐसा मैसूस हुआ कि अगर हम भी साहता करें तो हमने कोशिश की कि बिना एक रुपया सरकार पर खर्च डाले बिना हमारे आलू किसान इत्मातपूर में जिनके पास डेकर है जिनके पास स्ट्रे मसीन है सोडियम हाइपोकलराइट मैंने उनको प्लद कराया है तो अपना डीजल अपनी गाड़ी अपना खाना अपनी चाय और अपना मास्क और अपने गलफ्स के साथ आज एकमात और छेत और हमारे कुछ मित्पतेबाद घरगल और संसाबाद से भी आई हैं यह तोटल इसको सब्सक्राइब अगरा निजी खर्चे पर से भी हमारे किसांद भाईयों ने लाएं आपके चैनल के मादम से देश में दिखाईएगा और इस पर आज अगर हथते बर में लोग काम कर लेंगे तो पूरा हिंदुस्तान जो है स्टाइज हो सकता है दक्षन भारत में मैं देखता हूं कि मसालों में वो करते हैं फजूर में करते हैं नारियर के खेती में करते हैं पैडी पर करते हैं तो सब लोग के सांसद क्योंकि आप बताओ आपको आखनी बार आपने बैंगल में कीला कभी देखा था अगर उनकी तरह ही सभी राजनेता अपने अपने छेत्रों में उतर सैनिटाइज करना शुरू कर दें तो यकीनन पूरा देश एक हफते में ही सैन और हम कोरोना की इस जंग में वक्त से पहले ही जीत हासल कर लेंगे आगरा से न्यूस टाइम नेशन के लिए राश ठाकुर की रिपोर्ट